तो नितेश कुमार को क्या इंडिया गडबंधन का संयोजग बनाया जाएगा इसी सवाल के इर्दगिर्द इस वक्त घूम रही है देश की सियासत आई आगे बढ़ते हैं हीट एंड रन कानूनों में बदलाव अब सरकार के लिए गले की फास बनता जा रहा के एक तरफ आंदोलन की वज़से आंदोलन की आग में देश के कई हिस्से कई राज्य इस वक्त जुलस रहे हैं तो वही आम लोगों के लिए मुसीबत और भी बढ़ती जा रही है पैटरल पंप पर तेल की किलत से जूज रहे हैं लोगों की हाईवे पर उनको अब जाम का सामना भी करना पड़ रहा के इसी पर देखें खास रिपोर्ट देश के अलग-अलग राज्यों से आई ये तस्वीरे आने वाले दिनों में सरकार के लिए बड़ी चुनोती खड़ी कर रह सकती है देश भर में इस वक्त हिट अन रन कानून के विरोध में ट्रक चालकों और ट्रांस्पोर्टरों ने हरताल शुरू कर दी है नए कानून के विरोध में राजस्थान, गुजरात, मंदिप्रदेश और यूपी बिहार के ड्राइवरों ने शनिवार से ही चक्का जाम करना शुरू कर दिया था कि इन सरकार द्वारा सनक हाथ सुपर नियंत्रल करने के लिए हिट अन रन कानून में बद्दाव किया जा रहा है जिसका ड्राइवर बेरोध कर रहे हैं अब जिस हिट अन रन कानून का ट्रक ड्राइवर बेरोध कर रहे हैं जरा उसे समझ लीजिए आखिरकार वो है क्या हिट अन रन कानून सनक हाथ सो पर लगाम लगाने के लिए है खासतोर पर हिट अन रन के मामलों पर रोक लगाई जा सके इसमें बिना हादसे के खबर दिये और फरार होने पर सक सजा का प्रावधान है खबर दिये मौके से भागने पर सक सजा और बड़ा जर्माना लगेगा कानून को दो कैटेगरी में बाटा गया है पहली श्रेणी में लापरवाही से ड्राविंग हादसा हुआ और मौत की वज़े ड्रावर है तो वो गैर इरादतन हत्या नहीं होगी इसके लिए 5 साल तक की जेल और जर्माने का नियम है दूसरी श्रेणी ड्रावर की लापरवाही से मौत और मौके से फरार होने की इसमें आरोपी को पुलिस मजिस्ट्रेट को खुद ही हाथसे की जानकारी देनी होगी ऐसा ना करने पर 10 साल तक सजा और 7 लाख का भारी भरकम जुर्माना लगेगा बहुत ज़रूरी था कि एक कानून लाया जाए जिसे कि पुलिस को कोई option नहीं रहे बलकि उसे non-bailable offency लगाना पड़ेगा और जब 10 साल जैसी कड़क सजा का प्राभधान हो जाएगा तो number one यह जो accident करते हैं वहाँ से भागेंगे नहीं वो पुलिस को inform करेंगे victim को hospital ले जाएगे और साथी साथ जो है accident के जो rate है वो भी कम हो जाएगा तो मुझे लगता है कि यह जो truck drivers strike पे उतरे हैं चक्का जाम कर रहे हैं वो सही नहीं है क्योंकि यह लोग बहुत ही negligent rash driving करते हैं इधर इस पूरे कानून पर driver का तर्ख है कि सनक हाथ से के वक्त लोग उस्से में होते हैं ऐसे मामलों में भीड हमेशा driver ओपर हमला कर देते हैं driver अगर मौके पर मदद करना भी चाहें तो उन्हें मार पीट का डर रहता है driver का कहना है कि कोई जान बूच कर सनक पर accident नहीं करता कोहरे और दूसरी बज़ों से सनक हाथ से होते रहते हैं यह जो रोडवेज है हम चला रहे हैं दस लाक जुर्बाना ओ दस साल सजा यह हमको बरदार नहीं लैसन तूर के फेंक देंगे गारी चलाना बंद कर देंगे चुपे घर में बाटेंगे मन्जूरी करेंगे बस चालक हो या फे ट्रक ड्राइवर हो इसी सकत प्रावधान से सब परेशान है यह सोचकर कि सणक पर गलती किसी की भी हो गरदन सिर्फ उसी की न पेगी जिसके हाथ में गाड़ी की स्टेरी हो बैरा देश भर के ड्राइवरों के तेवर बता रहे हैं कि अगर हिट रन रन कानून में बद्दाव नहीं हुआ तो यह आंदोरन लंबा खित सकता है